इस इम्पाला को ये तेंदुआ पानी में घुसकर अपनी बाहों में जकड़ लेता है। इम्पाला का साइज और वजन ज़्यादा होता है, इसलिए इम्पाला को खोपचे की ओर ले जाने में तेंदुए को परेशानी होती है। तभी इम्पाला तेंदुए को बोलता है, जरा एक मिनट रुकना तो मुझे कुछ कहना है। तेंदुए के रुकने पर इम्पाला बोलता है, मेरी बचपन से एक ख्वाहिश थी कि मैं जब भी मरूं इज्जत की मौत मरूं, लेकिन जिस तरीके से तुम मुझे घसीटते हुए लेकर जा रहे हो, ये देखकर मेरे दिल के अरमान आंसुओं में बहते जा रहे हैं। दरअसल ये इम्पाला थोड़ा चालाक होता है, ये तेंदुए को चकमा देने की सोचता है, लेकिन तेंदुआ इसकी बातों में नहीं आता और वो खोपचे में ले जाकर अपना काम शुरू कर देता है। लेकिन हमेशा की तरह इस बार भी ये मुन्ना नाम का tharki hyena मौका वारदात पर पहुंच जाता है। पानी पीते समय मुन्ना को इम्पाला के चिल्लाने की आवाज़ें सुनाई देती है। आवाज़ों को सुनते ही मुन्ना तुरंत प्रभाव से तेंदुए की ओर कूच कर देता है। वारदात की जगह पहुंचते ही हाइना को देख तेंदुआ इम्पाला को छोड़ देता है और इम्पाला को भगाने के बाद मुन्ना वापस पानी में आ जाता है और मन में सोचता है, साला किसी की जान बचाने का मजा ही कुछ और है।